आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन से कोई ब्लूटूथ ईयरफोन या फिर Bluetooth Headphone कनेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना डिवाइस ऑन करने के बाद आपके फ़ोन में यहाँ पे ब्लूटूथ में उस डिवाइस का नाम शो नहीं होता है। आपके ब्लूटूथ या फिर ईयरफोन का नाम यहाँ पे नहीं आता है। तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें? तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। अब यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए। नीचे आने के बाद आएगा ब्लूटूथ इस तरीके से, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए, ओके करिए। अब ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए, उसके बाद ओके करिए। तो ये करने से कुछ आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। तो ये करने के बाद बैक आ जाइए और अब सेटिंग में नीचे आकर आएगा कनेक्शन एंड शेयरिंग, तो कनेक्शन एंड शेयरिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आइए और नीचे आकर आएगा reset WiFi mobile network and Bluetooth, और ये सेम सेटिंग्स आपके फ़ोन में रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स के नाम से आ सकती है, तो इस पर क्लिक करिए और उसके बाद नीचे रीसेट सेटिंग पे क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। तो ये करने से कोई आपका डेटा या फिर कुछ रीसेट नहीं होगा, बस आपके फ़ोन में वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ की सेटिंग्स रीसेट होती है। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक करिए और ये करने के बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और उसके बाद अपना जो आप ब्लूटूथ या फिर Bluetooth ईयरफोन हेडफोन कनेक्ट कर रहे हैं उसे बंद करके फिर से चालू करिए। और अब ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद चेक करिए ब्लूटूथ में आपके ईयरफोन या फिर हेडफोन का नाम शो हो रहा है। तो देख सकते हैं इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।